हलो गाईज गूड इबनिंग तो अभी आचुके हैं बड़े में बड़े सिलिप्रेट करनें और ये रही बड़े गर्ल तो बड़े गर्ल अभी रेडी शड़ी हो गई है और रेडी है केक कट करने के लिए और अभी उनके पापा ताच पे नहा रहे हैं तो ये हैं इनके पापा और ये रहें इनके दादी मा और अभी टीका कर रहे हैं तो सभी बच्चे लोग खड़े हैं और पारी पारी से सभी लोग को टीका हो रहा है और बच्चे लोग को बहुत एक्साइटमेंट रहता है गाईज की मेरे को भी टीका होगा आरती विगरा हो क्योंकि सामने में केक है तो केक को देख करके बहुत इन लोग का थोड़ा सा चूल मच जाता है कि नहीं चाहिए पहले केक तो यहां पास अब हो रहा है आरती तो आरती होने के बाद है अब सायद केक कटेगा देखते हैं तो सभी लोग अच्छे से अठीका बिगरा आरती बिगरा कर लेंगे उसके बाद केक कटेगा और केक कटेगा तो सबसे पहले मेरे को भी इन दे जा रहा है कि कब केक कटेगा और गाईज यहां पास हमी सभी लोग को टिका कर रहे हैं सारे बच्चे को और टिका करने के बाद अपके कटेगा और केक मेरे को भी बहुत पसंद है गाईज हमी केक खाटते हैं बहुत तो बड़ा हो या छोटा हो केक तो सभी लोग को शायद सभी लोग को पसंद होता है बह हमें आपस साइद हमें उल्टा पुल्टा कुछ काम किये हैं तो आप लोग देखकर के बताईगा कि क्या हमें आपस उल्टा काम किये हैं इसको फड़सा उधर रागळ दीजेन नए सुने जाइब भी उधे? जाइब एक तो यह है मेरी प्यारी सी बेटी और यह बेटी आराणी का अज बड़े है तो हम लोग बड़े से लिए आज आप लोग देखें देखें मेरी बेटी आराणी की प्यारी लग रही है वो गरुस लगा करके और मेरी इतनी बड़ी हो गई है अब यारी बड़ी होगी और आप लोग भी अच्छे अच्छे ब्लेसिंग दीजिएगा और पढ़ ली करके मतलब हम लोग का नाम रौसन करे, मावब का सब का नाम रौसन करे, मेरा यह सिबादर, और आप लोग भी अच्छ-च्छा बलेसिंग दियेगे, तो, थाइग यूूू। लभे यू बेटा, बोलो लभे, बाय बायू।